चंपावत के सिप्टी छेतर में आतंक के परियाय बन चुके गुलदार को वन विभाग ने पकड़ने में सफलता पाई जिसके बाद ग्रामिडों और वन विभाग ने राहत की सांस ली रविवार सवेरे इसकुलदार ने सडक निर्मार कारी में लगे हुए एक नैपाली मस्दूर पर हमला कर गंभी रूप से घायल कर दिया था इसकुलदार की दहसत से लोग अपने बच्चों को स्कुल भेजने तक में डर रहे थे हाला कि वन विभाग ने गुलदार को पकड़ने के लिए पिंजरा और कैमरे फिट करते हुए लगाये थे लेकिन गुलदार पिंजरे में कैद नहीं हो पाया तब ज़ाकर वन विभाग चमपावत ने गुलदार को पकड़ने के लिए नैनिताल से एक्सपर्ट की टीम गुलाई एक्सपर्ट टीम ने देर रात 12 बजे के लगभग ट्रैकुलाइजर गन से गुलदार पर निसाना साथ कर बेहोस किया तब ज़ाकर गुलदार को पिंचरे में कैद किया गया